Hello everyone, welcome back to online study zone. आज हम इस video में बात करने वाले हैं लूसेंट सब्जेक्टिव बुक का पेज नंबर तेरह से लेकर के सत्रह तक, जो आपको HomeWork दिया गया था। देखिए फ्रेंड्स, दो दिन से मेरी तबीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं है, फीवर हुआ था, उसके बाद खांसी सर्दी हो चुका है, जिस वजह से मैं ज़्यादा लंबे समय तक नहीं बोल पाऊँगा और इसी वजह से मैं वीडियो नहीं रिकॉर्ड कर पाया कल। तो आज मैंने कोशिश किया कि दो दिन रेस्ट हो जा रहा है, इस वजह से चलो एक वीडियो को कोशिश करते हैं, क्योंकि मॉर्निंग मैंने कोशिश किया था, करंट अफेयर्स की वीडियो अपलोड की थी, तो इसी को हम कोशिश करेंगे और यहाँ पे एक वीडियो को रिकॉर्ड करने की मैं कोशिश कर रहा हूँ। तो इस वीडियो के साथ आखिरी तक बने रहिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बनता है कि कवि कालिदास किसके राजकवि थे? कवि कालिदास किसके राजकवि थे? सही आंसर बनेगा ऑप्शन सी, चंद्रगुप्त द्वितीय, जिनको हम लोग विक्रमादित्य के नाम से भी जानते हैं, सी को टिक करेंगे। एरड़ अभिलेख का संबंध किस शासक से है? एरड़ अभिलेख का संबंध किस शासक से है? देखिए क्वेश्चंस को पढ़िए और टेस्ट लगाइए खुद से और बताइएगा लास्ट में कि कमेंट कितना आपने सही किया, कमेंट करके बताना है कि कितना आपने सही किया। एरड़ अभिलेख का संबंध किस शासक से, तो सही आंसर बनेगा ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, Bhanugupta. Right answer will be option D, Bhanugupta. देखिए फ्रेंड्स, इस सीरीज का फ़ायदा आपको पूरी तरह से तभी होगा जब आप अपना HomeWork कंप्लीट करके आएंगे, और HomeWork हम आपको डेली देते हैं। इस वीडियो के बीच में मैं आपको बताऊंगा कि HomeWork क्या है, तो बस आप हमारे साथ अपना HomeWork कंप्लीट करते रहिए और उसके बाद वीडियो को देखिए और तब देखिए कितना फ़ायदा होता है। भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग किसे कहा जाता है, किस काल को कहा जाता है? तो ध्यान रखेंगे भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग गुप्त काल को, ऑप्शन हम यहाँ पे डी को टिक करेंगे, गुप्त काल को। गुप्त साम्राज्य के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो ध्यान दीजिएगा, गुप्त साम्राज्य के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो यहाँ पे सही आंसर बनेगा ऑप्शन डी, उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि गुप्त वंश का प्रथम महान सम्राट चंद्रगुप्त प्रथम थे। गुप्त संवत की जो शुरुआत की गई थी चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा 320 ईसा पूर्व, 319 से 300 ईसा पूर्व नहीं ईस्वी की बात करते हैं, 319 से 320 ईस्वी में स्टार्ट किया गया था चंद्रगुप्त प्रथम के द्वारा। और समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी, देखिए यहाँ पे पॉइंट्स मिस्टेक है, चंद्रगुप्त प्रथम का उत्तराधिकारी जो था वो समुद्रगुप्त था, ये पॉइंट्स बिल्कुल सही है। तो राइट आंसर यहाँ पे हम ऑप्शन डी को टिक करेंगे, इनमें से कोई भी नहीं, कोई भी गलत नहीं है, तो राइट आंसर ऑप्शन डी। यहाँ पे माफ़ी चाहूँगा, थोड़ा सा मिस्टेक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है कि हरिसेन किसका दरबारी कवि था? हरिसेन किसका दरबारी कवि था? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं, क्योंकि हरिसेन समुद्रगुप्त का दरबारी कवि था, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन सी उपाधि समुद्रगुप्त की नहीं है? कौन सी उपाधि समुद्रगुप्त की नहीं है? समुद्रगुप्त ने अश्वमेध कर्ता की उपाधि धारण किया और महाभारत के नेपोलियन के रूप में भी जाना गया, विक्रमक के नाम से भी जाना गया। लेकिन महाराजा धीराज की अगर हम बात करें तो महाराजा धीराज चंद्रगुप्त प्रथम को कहा जाता था। तो यहाँ पे हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे, जो कि ये पॉइंट्स इससे संबंध नहीं रखता है। श्रीगुप्त का उत्तराधिकारी कौन हुआ?
गुप्त साम्राज्य के संस्थापक के रूप में जाना जाता है श्रीगुप्त को, लेकिन अगर आपसे क्वेश्चंस पूछे कि गुप्त वंश का वास्तविक संस्थापक किसे माना जाता है तो वहाँ पे हम चंद्रगुप्त प्रथम को जानेंगे, ठीक है। लेकिन श्रीगुप्त गुप्त वंश के संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं और इनके उत्तराधिकारी बने घटोत्कच। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, घटोत्कच, ठीक है। नेक्स्ट वन, कुमारगुप्त प्रथम के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? कुमारगुप्त प्रथम के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? तो ध्यान रखिएगा, असत्य यहाँ पे बताना है। यह चंद्रगुप्त द्वितीय का उत्तराधिकारी था, यानी कुमारगुप्त जो है वो चंद्रगुप्त द्वितीय के उत्तराधिकारी हुआ और इन्होंने नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना भी किया था। तो यहाँ पे कह सकते हैं उपरोक्त दोनों कथन सही है, कोई गलत नहीं है। ऑप्शन हम डी को टिक, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, दोनों कथन सत्य है। गुप्तकालीन प्रसिद्ध मंदिरों में दशावतार मंदिर किस राज्य में स्थित है? दशावतार मंदिर किस राज्य में स्थित है? दशावतार मंदिर पड़ता है उत्तर प्रदेश, ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? पहला पॉइंट है कि भू राजस्व कुल उत्पादन का एक चौथाई से छठा भाग हुआ करता था, यानी एक चौथाई से लेकर के एक छठा भाग वसूला जाता था, ये बिल्कुल सही है। सील जो था वो ऐसी भूमि को कहा जाता था जो जोतने योग्य नहीं होती थी, उसको सील कहा जाता था, ये बिल्कुल सही। सिंचाई के लिए रहट या फिर घंटी यंत्र का प्रयोग किया जाता था गुप्त साम्राज्य में, तो यहाँ पे तीनों के तीनों पॉइंट सही है, सभी कथन सही होगा, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, गुप्त काल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र निम्न में से कौन सा था? ये सभी क्वेश्चंस आपको सब्जेक्टिव लूसेंट से बनाया गया है एमसीक्यू फॉर्मेट में, तो अगर आप अच्छे तरीके से पढ़ करके आएंगे तो एक तरह से फ्रेंड्स आपका बहुत ही बारीकी से रिवीजन्स हो जाएगा और आपको काफ़ी अच्छा भी लगेगा। तो आप ज़रूर पढ़ करके आएँ, उसके बाद टेस्ट लगाइए। गुप्त काल में सर्वाधिक महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र कहाँ पे था? उज्जैन, ऑप्शन बी उज्जैन। गुप्त काल के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? गुप्त काल के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए, गुप्त राजाओं ने सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राओं को जारी किया, बिल्कुल सही। गुप्तकालीन स्वर्ण जो मुद्राएं होती थी उनको दिनार कहा जाता था, यानी स्वर्ण जो मुद्राएं होती थी उनको दिनार कहा जाता था, जबकि चांदी के सिक्कों को रूपक, यहाँ पे रूप लिखा गया, रूपक कहा जाता था, रूपक, ठीक है, रूपक कहा जाता था। तो यहाँ पे तीनों के तीनों पॉइंट सही है, कोई गलत नहीं है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, एक दो तीन। गुप्तकालीन शासन प्रणाली किस प्रकार की थी? गुप्तकालीन शासन प्रणाली जो थी वो किस प्रकार की थी? राजतंत्रात्मक, ऑप्शन ए राजतंत्रात्मक। भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग कौन था? भारतीय संस्कृति का स्वर्ण युग किसे माना जाता है? गुप्तकाल को, ऑप्शन डी गुप्तकाल को। किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया? किस गुप्तकालीन शासक को कविराज कहा गया?
कविराज के रूप में किसे जाना गया? समुद्रगुप्त को। अश्वमेधकर्ता हो गए, विक्रमांक हो गए, भारत के नेपोलियन, कविराज, ये सभी इनकी उपाधियाँ थी। गुप्त काल को प्राचीन भारत का क्लासिक युग क्यों माना जाता है या फिर क्यों कहा जाता है? भारत का क्लासिकल युग, तो गुप्त काल को भारतीय भारत का क्लासिकल युग क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पे हम कह सकते हैं कि कला व साहित्य के क्षेत्र में अपने चरमोत्कर्ष पर पहुँचने के कारण। राइट आंसर यहाँ पे क्या बनेगा? ऑप्शन बी, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन, चंद्रगुप्त द्वितीय के काल में विद्या, कला व साहित्य का महान केंद्र कौन सा था? चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में विद्या, कला और साहित्य का महान केंद्र कौन सा था? तो यहाँ पे हम कह सकते हैं उज्जैन, ठीक है, उज्जैन बिल्कुल सही आंसर होगा, ऑप्शन ए। निम्नलिखित विद्वानों में से कौन चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नहीं थे? चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में नहीं थे, तो ध्यान रखेंगे वराहमिहिर भी थे, धन्वंतरी भी थे, ब्रह्मगुप्त, कालिदास, ये सभी के सभी चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में थे। तो यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन हम ई को टिक करेंगे, ऐसा कोई भी नहीं है जो कि नहीं थे, यानी उपरोक्त में से कोई नहीं, ऑप्शन ई बिल्कुल सही आंसर है। गुप्त काल के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? गुप्त काल के संबंध में कौन सा कथन असत्य है? मंदिर बनाने की कला का जन्म गुप्त काल में ही हुआ, नहीं हुआ, नहीं ही हुआ, ठीक है। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा टाइपिंग मिस्टेक है तो बस थोड़ा सा आप मैनेज करिए। तो गुप्त काल में ही हुआ, बिल्कुल सही। त्रिमूर्ति की अवधारणा का विकास गुप्त काल में ही माना जाता है। पुराणों की वर्तमान रूप से जो रचना हुई थी वो गुप्त काल में ही हुई थी, यानी तीनों के तीनों पॉइंट सही है। तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी कथन सही है, ठीक है, सभी कथन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गुप्त वंश का वह राजा कौन था जिसने हुंडों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था? जिसने हुंडों को भारत पर आक्रमण करने से रोका था वह गुप्त राजा कौन थे? Option C Skandagupta, option C Skandagupta. Harsh ने किसकी रचना नहीं की थी? हर्ष ने किसकी रचना नहीं की थी? तो यहाँ पे सही आंसर क्या बनेगा? हर्ष ने किसकी रचना नहीं की थी? ऑप्शन डी, हर्ष चरित्र की रचना इनके जो दरबारी कवि थे बाणभट्ट ने किया था, जबकि प्रियदर्शिका, नागानंद और रत्नावली ये तीनों रचनाएं हर्षवर्धन की थी। इसको याद कैसे रखते हैं हम लोग? पिराना। हर्षवर्धन को पिराना मछली काफ़ी पसंद थी, इस तरह से आप याद रखिए। प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद तीन रचनाएं हर्षवर्धन की थी। इस तरह से बहुत सारे मैंने ट्रिकी जो क्वेश्चंस होते हैं वो अपने पेड कोर्सेज में डाला हुआ है, फुल कोर्सेज में। जो लोग बिहार एसआई मेंस की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर किसी और भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन करते हैं जहाँ पे जीके जीएस इंपॉर्टेंट है, आप जाकर के उस कोर्सेज को देख सकते हैं। हर्ष को किसने परास्त किया था, यानी हर्षवर्धन को किसने परास्त किया था? यहाँ पे हमारा सही आंसर बनेगा पुलकेशिन द्वितीय, ठीक है, पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को परास्त किया था, ऑप्शन डी। हर्ष का शासनकाल क्या था? हर्ष का शासनकाल क्या था?
तो यहाँ पे हमारा सही आंसर बनता है ऑप्शन ई, 606 से लेकर के 647 ईस्वी तक हर्ष का शासनकाल था, ऑप्शन ई। हर्षवर्धन का अन्य नाम क्या है? हर्षवर्धन का अन्य नाम क्या था? हर्षवर्धन को हम लोग शिलादित्य के नाम से भी जानते हैं, ऑप्शन बी शिलादित्य। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो अब यहाँ पे अच्छे तरीके से पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन सत्य है। हर्ष के समय में नालंदा महाविहार महायान बौद्ध धर्म की दीक्षा का प्रधान केंद्र था। ध्यान रखिएगा, महायान बौद्ध धर्म का, ये बिल्कुल सही है। हर्ष और पुलकेशिन द्वितीय के बीच जो युद्ध हुआ था, जिसमें पुलकेशिन द्वितीय विजयी रहा हर्षवर्धन को पराजित करने के पश्चात, तो यहाँ पे नर्मदा नदी के तट पर हुआ था, ये बिल्कुल सही है। बाणभट्ट हर्ष के दरबारी कवि थे, ये भी सही है। तो राइट आंसर क्या बनेगा? सभी कथन सही है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन, किसे हुंड हरिण केसरी भी कहा जाता है? हुंड हरिण केसरी के नाम से भी जाना जाता है किसे? प्रभाकर वर्धन को, ठीक है, प्रभाकर वर्धन, ऑप्शन सी। हर्ष चरित्र के अनुसार हर्ष की मंत्रिपरिषद में स्कंदगुप्त किसका प्रमुख था? हर्ष चरित्र के अनुसार हर्ष की मंत्रिपरिषद में स्कंदगुप्त जो है वो किसका प्रमुख था? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या बनेगा? गज सेना का प्रमुख था, ऑप्शन डी, गज सेना का प्रमुख, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हर्ष के समय सूती वस्त्रों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा था? हर्ष के समय में सूती वस्त्रों के निर्माण के लिए प्रसिद्ध स्थान कौन सा था? Option B Mathura. B बिल्कुल सही आंसर है, मथुरा। निम्नलिखित में से किसने पल्लव राजवंश की स्थापना की थी? किसने पल्लव राजवंश की स्थापना की थी? पल्लव राजवंश की स्थापना किया गया था सिंह विष्णु के द्वारा, सिंह विष्णु, ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर बनता है। निम्नलिखित में से किसने वेंकट पेरुमल मंदिर बनवाया था? वेंकट पेरुमल मंदिर को किसने बनवाया था? नंदीवर्मन द्वितीय। Right answer option B Nandivarman द्वितीय। तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने करवाया या फिर किसने बनवाया था? तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर का निर्माण किसने बनवाया, किसने करवाया? राजराज चोल प्रथम, ठीक है, राजराज चोल प्रथम, ऑप्शन ई। चोल साम्राज्य की राज स्थापना किसने की थी, यानी चोल वंश की स्थापना किसके द्वारा किया गया था? यहाँ पे सही आंसर बनता है ऑप्शन ए विजयालय। विजयालय ने चोल वंश की स्थापना की, इन्होंने नरकेसरी की उपाधि भी धारण किया था, ये याद रखना है। किस चोल शासक ने चिदम्बरम में स्थित नटराज मंदिर का पुनरुद्धार करवाया था? चिदम्बरम में स्थित नटराज मंदिर का पुनरुद्धार करवाया था। Option C Vikram Chola. C will be right answer, Vikram Chola. संपूर्ण चोल साम्राज्य कितने प्रांतों में विभक्त था? संपूर्ण चोल साम्राज्य कितने प्रांतों में विभक्त था, बताइए।
सारा क्वेश्चन आपका लूसेंट सब्जेक्टिव बुक से बनाया गया, अगर आप पढ़ करके आएंगे तो काफ़ी अच्छा लगेगा। मैं आपको बार बार बताता हूँ, ध्यान रखेंगे। सही आंसर बनेगा ऑप्शन सी, छः प्रांतों में विभक्त था, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा। कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? Right answer option A Narasimhavarman द्वितीय। ठीक है, नरसिंहवर्मन द्वितीय ने कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण कराया था। चोल साम्राज्य का सर्वाधिक विस्तार किसके शासनकाल में हुआ? चोल साम्राज्य का सर्वाधिक विस्तार किसके शासनकाल में हुआ? राजेंद्र, क्या हुआ राइट आंसर? राजेंद्र प्रथम। ठीक है, राजेंद्र प्रथम के समय में, ऑप्शन ए। चोल प्रशासन की प्रमुख विशेषता क्या थी? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। चोल प्रशासन की प्रमुख विशेषता क्या थी? तो ग्राम प्रशासन की स्वायत्तता जो थी वो काफ़ी फेमस थी। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर होगा, ध्यान रखिएगा। चोल काल में वेटी शब्द किस लिए प्रयुक्त होता था? वेटी जो शब्द होता था वो किसके लिए प्रयुक्त किया जाता था चोल समय में, चोल काल में? ऑप्शन बी, वह कर होता था जो कि जबरन श्रम के रूप में लिया जाता था। ठीक है, ऑप्शन बी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। सी विष्णु निम्न में से किस वंश का संस्थापक था? ऊपर में हम लोग देखा था सी विष्णु ने पल्लव वंश की स्थापना की थी। यहाँ पे राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, पल्लव वंश की स्थापना की थी, जबकि पाल वंश के संस्थापक गोपाल थे। अगला क्वेश्चन, आठवीं सदी में त्रिकोणीय संघर्ष किसके बीच हुआ? आठवीं सदी में त्रिकोणीय जो संघर्ष हुआ था किसके बीच हुआ था? ऑप्शन ए चालुक्य, पल्लव और पांड्य, ये तीन वंशों के बीच हुआ। यहाँ पे ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर होगा। हर्षवर्धन को किसने पराजित किया था? हर्षवर्धन को किसने पराजित किया था? तो पुलकेशिन द्वितीय ने पराजित किया था, ये याद रखना है, पुलकेशिन द्वितीय ने। चालुक्य वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक कौन था? चालुक्य वंश का, चालुक्य वंश का सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक पुलकेशिन द्वितीय, ऑप्शन डी पुलकेशिन द्वितीय। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वन, चालुक्य राजा पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया? अब आप ये बताइए कि जैसे कि हर्षवर्धन को पुलकेशिन द्वितीय ने पराजित किया, तो पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया था? तो उनका नाम है, यहाँ पे राइट आंसर बनेगा नरसिंहवर्मन प्रथम। ध्यान रखिएगा, नरसिंहवर्मन प्रथम ने पराजित किया था। आगे बढ़ते हैं, एलोरा के मंदिरों का निर्माण किन शासकों ने किया? एलोरा के मंदिरों का निर्माण किन शासकों ने किया था? C will be right answer, Rashtrakuta वंश के शासकों ने किया था एलोरा के मंदिरों का निर्माण। एलोरा में सुविख्यात कैलाश शिव मंदिर का निर्माण किस वंश, आ, किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया? एलोरा में सुविख्यात कैलाश शिव मंदिर का निर्माण किस राष्ट्रकूट शासक ने करवाया था? ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है, कृष्ण प्रथम। ठीक है, कृष्ण प्रथम यहाँ पे करेक्ट होगा।
नेक्स्ट में देखिए, राष्ट्रकूट साम्राज्य का प्रवर्तक कौन था, या फिर हम संस्थापक कह सकते हैं। राष्ट्रकूट साम्राज्य का संस्थापक या फिर संस्था-, स्थापना किसने किया? दंती दुर्ग राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ए, दंती दुर्ग, जो कि राजधानी मन्याखेत था। महाबलीपुरम के सात पैगोडा किसके द्वारा संरक्षित कला के साक्षी है? महाबलीपुरम के सात पैगोडा किसके द्वारा संरक्षित कला के साक्षी है? पल्लवों के, ठीक है, पल्लवों के, ऑप्शन ए। चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया था? ये क्वेश्चंस भी बहुत बार पूछा गया, इसे याद रखिएगा। चोल राजाओं ने किस धर्म को संरक्षण प्रदान किया? तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, शैव धर्म, ठीक है, शैव धर्म ऑप्शन सी। महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस पल्लव शासक के शासनकाल में हुआ? महाबलीपुरम में रथ मंदिरों का निर्माण किस पल्लव शासक के शासनकाल में हुआ था? Option B correct answer है, नरसिंहवर्मन प्रथम, नरसिंहवर्मन प्रथम। निम्नलिखित में से प्रथम भारतीय शासक कौन था जिसने अरब सागर में भारतीय नौसेना की सर्वोच्चता स्थापित की? ध्यान दीजिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट भी हुआ है। प्रथम भारतीय शासक कौन था जिसने अरब सागर में भारतीय नौसेना की सर्वोच्चता स्थापित की थी? राइट आंसर बनेगा ऑप्शन ई, राजराज प्रथम, ठीक है, राजराज प्रथम, ऑप्शन ए। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट करके रखिए ताकि रोज़ाना आपको न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। निम्नलिखित में से किस चोल राजा ने लंका यानी सिंहल जो कह सकते हैं सिंहल को पहले जीता था, वह चोल राजा कौन थे? तो राइट आंसर बनेगा ऑप्शन बी, राजराज प्रथम, राजराज प्रथम। निम्नलिखित में से कौन सा शहर चोल राजाओं की राजधानी थी? चोल राजाओं की राजधानी निम्नलिखित में से कौन सा शहर था? तंजौर, ऑप्शन बी तंजौर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। गंगा को उत्तर से दक्षिण ले जाने वाला चोल राजा कौन था? गंगा को उत्तर से दक्षिण ले जाने वाला चोल राजा कौन था? Option D Rajendra Chola, option D Rajendra Chola. Chola वंश में ग्राम प्रशासन के बारे में किस शिलालेख में उल्लेख मिलता है? ये प्रश्न भी बहुत बार पूछा गया, तो इस इंपॉर्टेंट होगा, याद रखिएगा। चोल वंश के ग्राम प्रशासन के बारे में किस शिलालेख में उल्लेख मिलता है? तो उत्तर मेरूर शिलालेख, ऑप्शन बी उत्तर मेरूर। पुलकेशिन द्वितीय किसका महानतम शासक था? पुलकेशिन द्वितीय जो है वो किसका महानतम शासक था? चालुक्य वंश का तो था, लेकिन वो किस चालुक्य का था? तो बादामी के चालुक्य वंश का, ऑप्शन बी, बादामी के चालुक्य वंश का, ऑप्शन बी। उत्तर मेरूर शिलालेख में किसके प्रशासन से संबंधित जानकारी मिलती है?
उत्तर मेरूर शिलालेख में किसके प्रशासन से संबंधित जानकारी मिलता है? तो चोल वंश के प्रशासन की जानकारी मिलता है, ऑप्शन डी। निम्न में से कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है? राइट आंसर जानने से पहले मैं आपको बता दूं कि कल का HomeWork आपका क्या रहने वाला है, तो ध्यान रखिएगा नेक्स्ट डे का HomeWork हम दे रहे हैं पेज नंबर, ध्यान रखिएगा पेज नंबर आपको पढ़ के आना है 19 से लेकर के 24 तक, ठीक है, 19 से लेकर के 24 तक पेज नंबर को कवर करना है, ठीक है, 19 से 24 तक lucent Subjective आपको पढ़ के आना है और यहाँ पे टेस्ट लगाना है। अब बात करते हैं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। निम्न में से कौन सा शिलालेख चालुक्य सम्राट पुलकेशिन द्वितीय से संबंधित है? तो ऐहोल शिलालेख, ऐहोल शिलालेख ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक राष्ट्रकूट के राजा अमोघवर्ष ने लिखी है? राष्ट्रकूट के जो राजा थे अमोघवर्ष, इन्होंने लिखी है कौन सी पुस्तक? कवि राजमार्ग, कवि राजमार्ग ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से पल्लव राजा ने चालुक्य सम्राट राजा पुलकेशिन द्वितीय को पराजित करके तथा उनका वध करके वातापिकोट का खिताब जीता था, यानी वातापिकोट की उपाधि धारण की थी? ऊपर उन्होंने देखा था कि हर्षवर्धन को पराजित किया पुलकेशिन द्वितीय ने, और पुलकेशिन द्वितीय को किसने पराजित किया था? नरसिंहवर्मन प्रथम। नरसिंहवर्मन प्रथम ही वो शासक बने जिन्हों जिन्होंने इसको पराजित करके वध करके वातापिकोट की उपाधि धारण की थी, यानी सही आंसर ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस चोल राजा ने गंगई कोड की पदवी धारण की थी? ये क्वेश्चन हाल ही में ई एस आई, आप सॉरी ई एस आई नहीं, हाल ही में एस आई का एग्जाम्स जो हुआ उसमें पूछा गया। तो देखिए गंगई कोड की उपाधि किसने धारण की थी? राजेंद्र प्रथम, ऑप्शन डी राजेंद्र प्रथम, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है जो कि आज की इस वीडियो का आखिरी प्रश्न है, एलोरा में गुफाएं और शैलकृत मंदिर है। एलोरा में गुफाएं और शैलकृत जो मंदिर है वो किस धर्म से संबंधित है? तो ये तीनों धर्म से संबंधित होगा, हिंदू, बौद्ध और जैन। ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। तो आशा करते हैं फ्रेंड्स आप लोगों को आज का ये 60 क्वेश्चंस अच्छा लगा होगा। वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट करके एक बार ज़रूर बताएं। कोई इंप्रूवमेंट चाहिए तो ज़रूर बता सकते हैं, और जो आपको HomeWork दिया जा रहा है आप उस HomeWork को पढ़ के आइए, तभी आपको ज़्यादा अच्छा लगेगा, ज़्यादा फ़ायदा होगा। क्वेश्चंस को लगाने में आपको अच्छा लगेगा और पढ़ के आएंगे तो बहुत ज़्यादा मज़ा भी आएगा। तो पढ़ कर के आइए और यहाँ पे टेस्ट लगाइए, साथ ही साथ वीडियो को शेयर भी ज़रूर किया करें यार, शेयर नहीं करोगे तो फिर फ़ायदा क्या है। हम लोग भी मेहनत करते हैं तो चाहते हैं कि कुछ स्टूडेंट हमारे साथ नए जुड़ें, तो आप लोग शेयर किया करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.